हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। आज हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Fascism. आपने इस वर्ड को काफ़ी बार सुना होगा। इसको हिंदी में जो है फासीवाद बोलते हैं और इसका एक और नाम है वो है फैसिस्टवाद। ठीक है, तो देख लेते हैं फैसिस्टवाद होता क्या है। ये एक ऐसा गवर्नमेंटल सिस्टम होता है जो चलाया जाता है लेड बाय डिक्टेटर, एक डिक्टेटर के द्वारा चलाया जाता है। ठीक है, ऐसी सरकार जो डिक्टेटर के द्वारा चलाई जाती है, हैविंग कंप्लीट पावर, और उस डिक्टेटर के पास जो है कंप्लीट पावर होती है और वो जो है फोर्सिबली सप्रेस करता है अपोजिशन को, पीपल को और क्रिटिसिज्म को। मतलब वो जो है अपनी शक्ति का उपयोग करके जो है लोगों को, क्रिटिसिज्म को, अपोजिशन को, मीडिया को, हर चीज़ को दबाता है। मतलब सारी पावर जो है एक इंसान के हाथ में होती है। And emphasising and aggressive nationalism, और वो जो है एक कंट्री में ऐसे, अ, अ, मतलब जो है एक्सट्रीम लेवल ऑफ नेशनलिज्म की जो है स्थापना करता है किसी भी कंट्री में। ठीक है, उसको बोलते हैं Fascism. आप एक तरह से समझ सकते हैं डिक्टेटरशिप गवर्नमेंट। ठीक है, तो एक तरह से जहाँ पर तानाशाही होती है। ठीक है, जैसे आपकी बहुत सारी कंट्रीज में तानाशाही होती थी, आज भी होती है। तो हम देख लेते हैं फासीवाद जो है एक विचारधारा है जिसमें राज्यों की शक्ति पर जो है विशेष जोर दिया जाता है। इसमें व्यक्ति की स्वतंत्रता कोई मायने नहीं रखती। ठीक है, ह्यूमन राइट्स और ये सारी चीज़ें, इसमें कोई वैल्यू नहीं है इन सब चीज़ों की, जहाँ पर जो है Fascism होता है। जो Fascism है उसमें जो शक्तियां हैं वो पूरी तरह से जो है गवर्नमेंट के हाथ में चली जाती है। ठीक है, इसमें जो है राज्य को ही सर्वोपरि माना जाता है, सबसे ऊपर जो है स्टेट और कंट्री को ही माना जाता है। Fascism कहता है कि किसी व्यक्ति राज्य का मतलब जो व्यक्ति है वो राज्य का साधन है और उसे सरकार के द्वारा बनाए गए, जो डिक्टेटरशिप वाली सरकार है, ठीक है, उसके द्वारा बनाए गए कानूनों का पालन ही करना होगा, चाहे उसकी अपनी स्वतंत्रता का हनन ही क्यों ना हो जाए। ठीक है ना, चाहे मतलब उसके खुद के अधिकार ख़त्म ही क्यों ना हो जाए, उसे अपनी सोच के अनुसार चाहे वह कानून गलत ही क्यों ना लगे। मतलब आप, आपको कुछ करने के लिए बोल रही है गवर्नमेंट और आपको अपने अनुसार लग रहा है कि वो चीज़ गलत है, आप नहीं कर सकते हो, आपके विचारों के विरुद्ध है, तो आप उसके खिलाफ नहीं जा सकते हो। ठीक है, आपको वो चीज़ करना ही पड़ेगी, चाहे वो चीज़ गलत ही क्यों ना हो आपके अनुसार। वह कानून मतलब वो जो है अपने आप जो है अपने भले के बारे में और आपको जो है कंट्री के भले के बारे में सोचना होगा पहले, अपने भले के बारे में और अपने सोच के बारे में आपको जो है भूल जाना होगा। ठीक है, इस कंट्री में जहाँ पर Fascism होता है। तो आप जो है यहाँ पर करेक्टरिस्टिक्स देखिए इसके, जो Fascism है आपको जो है एक्सट्रीम लॉयल होना पड़ेगा, लॉयल टू your state मतलब योर कंट्री के लिए। ठीक है, जो भी मतलब जितने भी कानून हो गए आपको सबको फॉलो करना होगा, आप कुछ भी जो है कोई भी लॉ जो है तोड़ नहीं सकते हो। और एक्सट्रीम लेवल का नेशनलिज्म होता है, मतलब आप जो है बहुत ज़्यादा देशभक्त हो जाते हो, आप जीते देश के लिए हो, मरते देश के लिए हो, और मतलब आप अपनी इच्छा से कुछ भी नहीं कर सकते हो। ठीक है, आपके सारे अधिकार जो है ख़त्म कर दिए जाएंगे और आपको जो है एक जो है डिक्टेटरशिप की बात माननी पड़ेगी। यहाँ पर जो है डिक्टेटरशिप ही सबसे बड़ा प्रधान होता है और बाकी जो जनता है वो सिर्फ और सिर्फ एक डिक्टेटरशिप के इशारों पर ही सारे काम करती है, ठीक है। तो Fascism में जो है एक व्यक्ति को जो है पूरे देश की शक्ति निहित कर दी जाती है, उसके पास दे दी जाती है। मतलब जो डिक्टेटरशिप होगा उसको जो है सारी शक्ति दे दी जाएगी। उन शक्तियों को जो है उन शक्तियों की मतलब उस डिक्टेटरशिप के द्वारा जो व्यक्ति है उसके द्वारा कही गई हर एक बात को आपको मानना होगा। जो डिक्टेटरशिप जो मर्जी वो चाहे गलत ही क्यों ना बोल दे, और जो व्यक्ति उस देश में रहते हैं उन्हें अपनी स्वतंत्रता और इच्छाओं का त्याग करना होता है, देश की उन्नति और प्रगति के बारे में ही सोचना होता है, ठीक है। चाहे कुछ भी हो जाए, मतलब कुछ भी हो जाए, आपको जो है देश के बारे में ही सोचना पड़ेगा, आपको अपने बारे में सब कुछ जो है छोड़ना पड़ेगा। और Fascism में जो है सभी व्यक्तियों को जो है अलग अलग सोचने की आज़ादी नहीं होती है। आप अपने विचार जो है जनता के सामने नहीं रख सकते हो, किसी के सामने नहीं रख सकते हो। इसमें जो व्यक्ति तानाशाह है ना, जो डिक्टेटरशिप है, वही जो है सब उसको जो है सबसे ऊपर माना जाता है। एक तरह से उस उसका ऑर्डर जो है मतलब पत्थर पे लिखी हुई लकीर होती है, ठीक है। और उसी की सोच को जो है देश के लिए बेस्ट माना जाता है। मतलब पूरी कंट्री की सोच जो है सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति की सोच को ही उस कंट्री के लिए बेस्ट माना जाता है, ठीक है। जो बाकी व्यक्ति है वो सिर्फ और सिर्फ मतलब जो व्यक्ति है वो सिर्फ राज्य और तानाशाह में विश्वास रखेंगे। जो जनता है वो सिर्फ और सिर्फ जो वहाँ का डिक्टेटरशिप और राज्य है उन दोनों में ही विश्वास रखेंगे और तानाशाह की हर बात मानेंगे और बिना कोई सवाल जवाब किए, संकोच किए और बिना किसी दुविधा के जिस भी पथ पर तानाशाह उन लोगों को ले जाएगा वो बिना किसी संकोच के उस पथ पर चले जाएंगे। मतलब अगर वो वॉर करने के लिए कहेगा तो वॉर करेंगे, पीस करने को कहेगा तो पीस करेंगे, मतलब जो भी कहेगा वो करेंगे, ठीक है। तानाशाही देश है और देश ही तानाशाह है। मतलब एक तरह से ये एक व्यक्ति पूरी कंट्री है और पूरी कंट्री इस एक व्यक्ति के अंडर है, ठीक है। तो ये जो है मतलब तानाशाह, ये लोग मानते हैं कि तानाशाह ही बुद्धिमान होता है और बाकी जो सारे व्यक्ति है जो जितने भी कंट्री में रहते हैं वो सब के सब जो है मूर्ख है और अज्ञानी है, और इन मूर्ख अज्ञानी व्यक्तियों को जो है सिर्फ और सिर्फ तानाशाह ही जो है सही मार्ग दिखा सकता है। जो तानाशाह है ना वही उनको सही मार्ग दिखाएगा। यहाँ पर जो है सिर्फ और सिर्फ वन पार्टी डिक्टेटरशिप होगी, मतलब एक पार्टी का ही रूल होगा। तो Fascism में एक ही राजनीतिक दल का रूल होगा, पूरे देश के ऊपर एक ही पार्टी जो है शासन कर सकती है, ठीक है। यहाँ पर लोकतंत्र और प्रजातंत्र और सांसद जैसी इन सारी चीज़ों के लिए कोई जगह नहीं है, ठीक है। लो ये जो Fascism वाले हैं ये मानते हैं कि ये जो लोकतंत्र है लोगों को कमज़ोर बनाता है, देश को कमज़ोर बनाता है, और जो भी कंट्रियां जो है लोकतंत्र है, प्रजातंत्र है, जहाँ पर भी सांसद है, वो जो है मूर्ख लोग हैं जो शासन करते हैं, और सभी व्यक्ति जो है समान नहीं होते हैं, ये लोग ऐसा मानते हैं। सब व्यक्ति जो है मतलब उनकी क्षमता के अनुसार उन, वो जो है अलग अलग होते हैं और सब लोगों को जो है समान अवसर नहीं मिलने चाहिए। तो आप जो है मतलब लोकतंत्र तो भूल ही जाइए। यदि को, मतलब कोई व्यक्ति जो है राष्ट्र का विरोध करता है और कोई ऐसी बात बोलता है जो डिक्टेटर के खिलाफ या फिर कंट्री के खिलाफ है, ठीक है ना, जैसे कि होता है कि देश उसको जो है देशद्रोही माना जाता है, तो उसकी मतलब उसको आवाज़ उठाने के लिए, उसके आवाज़ उठाने की वजह से उसको जो है दबा दिया जाता है उस इंसान को जो है। वहाँ के लोग जो, वहाँ का जो डिक्टेटर है वो पूरी शक्ति का प्रयोग करता है, उस इंसान को कुचल दिया जाता है, उसके सोच को, उसके विचार को, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है इन लोगों के लिए कोई मायने नहीं रखती। व्यक्ति का मतलब इनका मानना होता है कि व्यक्ति का अकेले का कोई भाग्य नहीं होता है, जो भी होता है मतलब राज्य का होता है, कंट्री का होता है, जो भी मतलब कंट्री का भाग्य होता है वही व्यक्ति का भाग्य होता है। अगर कंट्री तरक्की कर रही है तो व्यक्ति भी तरक्की कर रहा है, अगर कंट्री मतलब बहुत बुरी कंडीशन में हो तो व्यक्ति को भी बहुत बुरी कंडीशन में ही रहना पड़ेगा, ठीक है। तो Fascism चाहता है कि व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता के लिए काम ना करे, बल्कि राज्य के गौरव, शक्ति और राज्य की उन्नति के लिए काम करे, ठीक है, पूरे देश के लिए काम करे, पूरी उस जिससे उस कंट्री की वृद्धि हो, ना कि व्यक्ति की वृद्धि हो, ठीक है। और एक और चीज़, Fascism में जो है जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं, जो मतलब रैशनली सोचते हैं, तर्क के साथ सोचते हैं, उन लोगों को ज़रा भी इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती है। यहाँ पर माना जाता है कि ये जो लोग होते हैं, ये लोग जो है बहुत ही मतलब ऐसी कंट्री के लिए जो जहाँ पर Fascism होता है वहाँ की कंट्री के लिए ये लोग जो हैं खतरा होते हैं, क्योंकि ये लोग बुद्धि और तर्क में ही उलझे रहते हैं और इनकी लाइफ जो है अपने आप में ही उलझी रहती है और ये बाकी लोगों को भी जो है अलग अलग रास्तों पर चलने के लिए मजबूर करते हैं, ठीक है, उनका दिमाग भी भटकाते हैं, क्योंकि इनको खुद को ही पता नहीं होता है इनको चाहिए क्या। तो इसलिए यदि व्यक्ति तर्क और बुद्धि वाला ना हो तो ही वो व्यक्ति जो है बिना सोचे समझे राज्य की उन्नति में सहायता कर सकता है। ये जो है यहाँ के लोगों का मानना होता है कि लोगों को जो है अपनी बुद्धि का यूज़ ना करे, अपनी इंटेलिजेंस का यूज़ ना करे, ठीक है, चुपचाप मतलब एक तरह से वो डमी बन के जो ये सरकार कहे, जो डिक्टेटरशिप सरकार कहे वही करे, वही व्यक्ति जो है अच्छे होते हैं। तो इसलिए Fascism में जो है बुद्धिजीवी और जो इंटेलिजेंट पीपल होते हैं, जो रैशनली सोचते हैं, उनके लिए कोई जगह नहीं है, ठीक है, इनसे लोग नफरत करते हैं। तो इनका मानना है कि जो डेमोक्रेसी है will lead to crisis, मतलब डेमोक्रेसी हमेशा जो है क्राइसिस की तरफ ही लेके जाती है कंट्री को, ठीक है। तो डेमोक्रेसी को ये लोग मानते नहीं है। और use of violence to remove weak links, जो मतलब इन ये जो है Fascism में जो है उग्र राष्ट्रवाद का समर्थन किया जाता है, मतलब वायलेंस का यूज़ करना ये जो है इम्पोर्टेंट समझते हैं, ठीक है।
Fascism अपने राज्य को बढ़ाने में विश्वास रखता है, तो उसे बढ़ाने के लिए उसको जो है युद्ध की आवश्यकता है, ठीक है। तो ये लोग जो है वॉर में विश्वास रखते हैं, वायलेंस में विश्वास रखते हैं, ठीक है। इन लोगों को लगता है कि पीस जो है टेम्पररी है, पीस जैसी कोई चीज़ ही नहीं है और पीस होना भी नहीं चाहिए, ठीक है। और जो राष्ट्र कमज़ोर है, जो देश कमज़ोर है, शक्तिहीन है, उन्हें जो है ख़त्म कर देना चाहिए, उनको जो है समाप्त कर देना चाहिए और लड़ते लड़ मतलब लड़ते हुए अपने साम्राज्य का जो है विस्तार करना चाहिए। मतलब एक कंट्री को दूसरी कंट्री को जो है हराना चाहिए और अपने अंडर कर लेना चाहिए, ठीक है। Fascism में माना जाता है कि total control of state and people, मतलब लोगों के ऊपर और स्टेट के ऊपर टोटल कंट्रोल होना चाहिए। Fascism में सभी व्यक्तियों को जो है एक बंधन में बांधने की कोशिश की जाती है और उनको बांधा जाता है, ठीक है। और सभी को एक ही तरफ, एक ही रास्ते पर चलने के लिए विवश किया जाता है। अगर वो जो है मतलब चाहे जैसे भी उनको जो है मनाया जाए, चाहे बल यूज़ करके, चाहे वायलेंस यूज़ करके, ठीक है। वो रास्ता जो है कौन दिखाता है? तानाशाह, जो वहाँ का तानाशाह व्यक्ति होता है वो डिसाइड करता है कि वो रास्ता क्या होगा। अपने देश को एक सूत्र में बांधने के लिए ये लोग कभी-कभी धर्म, जाति, प्रथा, मतलब हर चीज़ का जो है सहारा लेते हैं। और जनता, ये लोग जानते हैं कि यदि देश को एक एक बंधन में बांधना है, अगर देश जो है एकता में होगा तभी वह जो है एक साथ आगे बढ़ सकता है और ये लोग जो है रूल कर सकते हैं, ठीक है। Fascism में जो है राष्ट्र खुद को ही सबसे ऊपर मानता है, ठीक है। जो कंट्री होती है, जो जहाँ Fascism होता है, वो खुद को सबसे ऊपर मानती है, वो दूसरी कंट्रियों में कोई बिलीव नहीं रखती है, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीयता का विरोध करते हैं ये लोग, ठीक है। इनके लिए अपनी ही कंट्री सबसे ऊपर है। जो राष्ट्र निर्बल होते हैं, इनका मानना है जो राष्ट्र वीक होते हैं वही जो है मतलब वर्ल्ड पीस की बात करते हैं, वैश्विक शांति की बात करते हैं। और ये लोग जो है वीक होते हैं, इन लोगों को जो है कुचल देना चाहिए, इनका ये मानना है। शक्तिशाली देश जो होते हैं वो एक दूसरे से टकराते हैं और कमज़ोर राष्ट्र जो है, अब उन दोनों में से जो भी कमज़ोर देश होगा वो ख़त्म हो जाएगा अपने आप ही, और अंत में एक ही शक्तिशाली देश जो है उभर के आता है। तो इनका मानना ये है कि एंड में सिर्फ और सिर्फ एक ही शक्तिशाली कंट्री हो सकती है। Fascism की इसी सोच के चलते जो है वर्ल्ड वॉर टू हुई थी, अगर आपको याद होगा। Fascism का मानना है कि जो देश में धर्म है, व्यापार है, पैसा है, ठीक है, देश में सारी चीज़ें हैं, धर्म, व्यापार, पैसा, संसाधन, वो जो है एक व्यक्ति को बिलोंग नहीं करते हैं। वो सारी चीज़ें जो है इवन लोगों की है ही नहीं, वो सब कुछ जो है देश का है। देश को ये लोग जो है एक संजीव वस्तु मानते हैं, एक इंसान की तरह मानते हैं, ठीक है। और इसका कोई भी प्रयोग मतलब कोई भी व्यक्ति जो है अपने हित के लिए, अपनी निजी आवश्यकता के लिए इन चीज़ों का उपयोग नहीं कर सकता है। ये चीज़ें जो है राष्ट्र की है और राष्ट्र हित में ही यूज़ होनी चाहिए और राष्ट्र को जो है उन्नति पर ले जाने के लिए यूज़ होनी चाहिए। ये Fascism में इनका मानना होता है।
तो I hope आप जो है Fascism का मतलब समझ गए होंगे, इसकी डेफिनेशन समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो है व्यक्ति के अधिकारों को जरा भी वैल्यू नहीं मिलती है, व्यक्ति की अपना को कुछ नहीं होता है, बल्कि सब कुछ जो है देश के हित के लिए और देश की उन्नति के लिए और देश को ही सबसे सर्वोत्तम सर सर्वोपरि मानते हैं, ठीक है, सबसे ऊपर मानते हैं, सबसे ऊंचा मानते हैं। अब देख लेते हैं कि Fascism की स्टार्ट स्टार्ट कहाँ से हुआ था, ठीक है। तो Fascism जो है इटली से स्टार्ट हुआ था मार्च 1919 में, ठीक है। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के तुरंत बाद ही स्टार्ट हो गया। जैसे वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जो है ख़त्म हुई थी, ये जो बेनितो मुसोलिनी है इसने इसको स्टार्ट किया था, ये है, ठीक है। ये इटली ये इटली का व्यक्ति है और इसी के कारण जो है जो Fascism है वो स्टार्ट हुआ था। अब Fascism के स्टार्ट हो, Fascism जो था एक राजनीतिक आंदोलन था पहले, ठीक है, प्रारंभिक प्रारंभ में जब ये स्टार्ट हुआ था स्टार्टिंग में, तो इसमें क्या था कि जो इटली था वो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में शामिल हुआ था, बहुत से बाद में जो इंग्लैंड की तरफ से शामिल हुआ था, ठीक है। तो इंग्लैंड ने जो ब्रिटेन था तब का, उसने जो है इसको बहुत सारे क्षेत्र देने की बात की थी, बहुत सारी जगह देने की बात की थी वर्ल्ड वॉर के बाद में, लेकिन जो ब्रिटेन है उसने अपना वादा पूरा नहीं किया और इटली को जो वो जो क्षेत्र थे, वो जगह थी, वो नहीं दिए और इटली जो था जीत कर भी हार गया था, क्योंकि वर्ल्ड वॉर सेकंड में जो है इटली जीता तो था, मतलब जीतने वालों की साइड में था, लेकिन फिर भी हार गया था, क्योंकि इनकी जो देश था उनको बहुत ज़्यादा क्षति हुई थी, मतलब पैसों की हालत और लोगों का जान माल का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। और जब ब्रिटेन ने इनके साथ ऐसा किया तो इनका राष्ट्र जो है बहुत ज़्यादा आहत हो गया, मतलब इनके लोग जो है बहुत ज़्यादा ह्यूमिलेट हो गए। और इसके बाद जो है वहाँ पर जो है आर आर्थिक तंगी आने लगी इनके देश में, राष्ट्रीय ऋण में वृद्धि हो गई, जनता पर जो है कर का बोझ बढ़ गया, ठीक है, वहाँ की जो खेती थी वो तबाह हो गई और मतलब लोगों में भुखमरी फैल गई और वहाँ पर प्रदर्शन और हड़तालें हुई। एक के बाद एक कई सरकारों का पतन हुआ, मतलब सरकारें आती गई और जाती गई। लोकतंत्र सरकार, जो लोकतांत्रिक सरकार थी उस टाइम, वो इन कठिनाइयों को दूर नहीं कर पाई, इन सब चीज़ों को जो है टैकल नहीं कर पाई। तो वहाँ के लोगों ने जो है मजबूरी में तानाशाही की स्वीकृति ले ली। तो ऐसे जो इटली थी उसने जो है एक डिक्टेटरशिप वाली सरकार को जो है अपना लिया और उसके उसके रूल को जो है मान लिया, ठीक है। और इसके बाद जो है ये जो Fascism है ये जर्मनी में फैला अडोल्फ हिटलर से, तो आप सब लोग वाकिफ़ ही होंगे, मतलब ये यही इकलौता कारण है जिसने वर्ल्ड वॉर टू का इकलौता कारण जिसने दुनिया को ऐसे घाव दिए हैं जो कि मतलब दुनिया आज भी भरना चाहे, पूरी दुनिया और ऐसा सबक दिया है जिसको आज भी लोग जो है भूल नहीं सकते हैं। तो ये दोनों जो थे बहुत ही इन दोनों ने जो है, ये दोनों जो है वर्ल्ड वॉर टू के कारण है। तो Fascism एक ऐसी विचारधारा है जिसकी वजह से जो है वर्ल्ड वॉर टू हुई थी, ठीक है। तो एक विचारधारा जिसने पूरी दुनिया को जो है तबाह करके रख दिया था कुछ टाइम के लिए। तो I hope आपको जो है Fascism बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.